दोस्तों Redmi ने Redmi का Note 11 सीरीज का 4G version launch कर चुका है। तो Redmi Note 11 and Note 11s अभी Amazon के ऊपर लॉन्च हुआ। तो Note 11s को अगर देखिएगा छह जीबी रैम चौंसठ जीबी इंटरनल के साथ बेस वेरिएंट का दाम रखा गया सोलह हज़ार पाँच सौ रुपया। इसके ऊपर में अगर आप देखिएगा छह जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी का जो वेरिएंट का दाम रखा गया ये सत्रह हज़ार पाँच सौ रुपया। हालांकि इसके ऊपर में eight G B plus one twenty eight G B का एक वेरिएंट देखने को मिलेगा। तो सेम टाइम हम लोग देखा क्यों ना Realme 8 Pro के साथ एक कंपेरिजन किया जाए, क्योंकि Realme 8 Pro का बेस वेरिएंट जो है छह जीबी रैम चौंसठ जीबी इंटरनल के साथ अठारह हज़ार रुपया में देखने को मिल रहा है। तो ऑलमोस्ट सिमिलर काइंड का ही प्राइस है। तो हे गाइस, आप लोग कैसे हो? tech samon यूट्यूब चैनल से मैं samrat. तो ये video में दोनों फोन के अंदर हम लोग कंप्लीट कंपैरिजन करके दिखाएंगे क्यों आपको Realme 8 Pro better हो सकते हैं, नहीं तो अगर आप real redmi note 11s लेते हो तो आपको क्या एडवांटेज मिल सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कंप्लीट video. तो दोस्तों सबसे पहले अगर हम लोग दोनों फोन का बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन के ऊपर गौर करते हैं तो Redmi Note 11s का डिजाइन मुझको अच्छा लगा, स्पेशली प्लास्टिक बिल्ड ये डिजाइन है एंड ओवरऑल देखिएगा तो इन हैंड फील भी अच्छा देखने को मिलेगा। काफी हद तक जो डिजाइन है ये आपको Redmi Note 10 series का जो डिजाइन है उसका एक कंटिन्यूटी आपको इधर देखने को मिल जाएगा। सेम टाइम अगर Realme 8 Pro को देखिएगा ये भी एक प्लास्टिक बिल्ड डिजाइन है, बट डिजाइन के मामले में Realme भी काफी अच्छा काम किया। स्पेशली ये जो डिजाइन है डियर टू लीप करके, ये उतना मुझको पसंद नहीं है, बट ओवरऑल जो डिजाइन है ये मुझको अच्छा लगा ये फोन का। दोस्तों दोनों फोन का अगर फिजिकल ओवरव्यू की बात किया जाए तो दोनों में ही आपको टाइप सी चार्जिंग पोर्ट देखने को मिलेगा, दोनों में ही आपको सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक देखने को मिलेगा। इधर आप dual SIM plus SD card भी आप यूज कर पाएंगे। बट अगर आप देखिएगा Redmi Note 11s के अंदर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर की तरह फीचर देखने को मिलेगा। इसका साथ अगर आप देखिएगा इधर आपको आईआर ब्लास्टर भी देखने को मिलेगा। तो आईआर ब्लास्टर होने पर रिमोट कंट्रोल का काम भी ये फोन से कर पाएंगे, जो मेरा पर्सनली फेवरेट है Xiaomi का फीचर के अंदर। तो ये है दोनों फोन का फिजिकल ओवरव्यू। दोस्तों दोनों फोन का अगर डिस्प्ले के ऊपर गौर कीजिएगा तो Redmi Note 11s में आपको 6.43 इंच का एक डिस्प्ले देखने को मिलेगा। फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन का डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले है, 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आ रहा है एंड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिल रहा है। हालांकि एमोलेड डिस्प्ले का साथ अगर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट हो जाता तो और भी अच्छा होता as per the price, but ये भी एक ठीक ठाक ही आपको देखने को मिल रहा है। एंड पीक ब्राइटनेस जो है आपको 1000 नीट्स का देखने को मिलेगा, हालांकि टिपिकल ब्राइटनेस आपको 700 नीट्स का देखने को मिल जाएगा। तो सब कुछ लेकर ये डिस्प्ले जो है एज पर द प्राइस आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा। सेम टाइम Realme 8 Pro में आपको देखने को मिलेगा 6.4 इंच का डिस्प्ले, इधर भी फुल एच डी प्लस रेजुलेशन का डिस्प्ले है, एमोलेड डिस्प्ले, इधर भी पांच होल देखने को मिलेगा, बट ये 60 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आ रहा है। एंड इधर आपको अगर आप देखिएगा कोई ग्लास प्रोटेक्शन के बारे में डेटा तो नहीं है, बट जितना पता चल रहा है इधर जो ड्रैगन टेल का कोई एक ग्लास का इधर आपको प्रोटेक्शन देखने को मिलेगा। तो ये डिस्प्ले भी देख सकते हैं काफी अच्छा आपको देखने को मिलेगा। ऑब्वियसली Realme का न्यूमेरिक सीरीज का डिस्प्ले है तो ऑब्वियसली अच्छा तो होगा ही। एंड दोनों फोन का फिंगरप्रिंट की बात किया जाए तो Redmi Note 11s में साइड माउंट फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। सेम टाइम Realme 8 Pro में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट देखने को मिलता है। Realme 8 Pro का फिंगरप्रिंट का जो एक्यूरेसी है ये भी आपको अच्छा खासा देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों video का बाकी पार्ट में जाने का पहले एक बात बोलना चाहता हूँ, आप लोग video देखते हो चैनल सब्सक्राइब नहीं करते हो, इसके लिए देखिए चैनल में व्यूअर्स टू सब्सक्राइबर का रेशियो एक परसेंट का भी नीचे चल रहा है। इसलिए रिक्वेस्ट कर रहा हूँ प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको दबा देना, तो आपको भी इस तरह video मिलता रहेगा, फ्यूचर का भी video का नोटिफिकेशन भी मिलते रहेगा, हम लोगों को भी जो चैनल ग्रो करने में हेल्प होगा। video रिगार्डिंग कुछ भी चीज़ जानना है नहीं तो किस तरह से हम लोग video का क्वालिटी एनहांस कर सकते हैं वो भी आप नीचे कमेंट करके बोल सकते हैं। एंड स्पेशली ये video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, जितना ज़्यादा लाइक होगा ये video का व्यू ग्रो करने में, गेन करने में उतना ही ज़्यादा हेल्प हो जाएगा। तो दोस्तों दोनों फोन में ही देखिएगा L P D D R four X RAM आपको देखने को मिलेगा, बट स्टोरेज के मामले में U F S two point one storage आपको Realme 8 Pro के अंदर देखने को मिल जाएगा। Same time Redmi Note 11s में आपको U F S two point two storage देखने को मिल जाएगा। दोस्तों दोनों फोन का अगर आप परफॉर्मेंस सेक्टर के ऊपर गौर कीजिएगा तो Redmi Note 11s में MediaTek का Helio G96 processor use किया गया। ये प्रोसेसर सच में एक कैपेबल प्रोसेसर है एंड G95 का ये सक्सेसर तो नहीं है, एक नया वर्जन आप बोल सकते हैं। एंड मुझको पर्सनली अगर बोला जाए तो मैं G95 को ज़्यादा प्रेफर करता हूँ, मुझको ज़्यादा पसंद है G95 because of G95 का GPU section compare to G96 से बेटर मुझको लगता है एंड ऑप्टिमाइज भी ज़्यादा अच्छा है। बट फिर भी ये प्रोसेसर भी काफ़ी अच्छा कैपेबल प्रोसेसर है, इसका भी बेंचमार्क G95 की तरह three lakh three lakh to three lakh thirty thousand forty thousand के बीच में आपको स्कोर करते हुए देखने को मिलेगा। एंड ओवरऑल देखिएगा परफॉर्मेंस आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा, गेमिंग से लेकर मल्टीटास्किंग काफी अच्छे से होते देखने को मिलेगा। And PUBG and Call of Duty की तरह गेमिंग अगर आप नॉर्मली करना चाहते हो तो ऑब्वियसली आप ये फोन से कर सकते हैं। सेम टाइम Realme 8 Pro में आपको देखने को मिलेगा स्नैपड्रैगन 720G processor. तो स्नैपड्रैगन 720G and G96 का परफॉर्मेंस सेक्टर ऑलमोस्ट सिमिलर है। इसका भी बेंचमार्किंग स्कोर एंटूटू के ऊपर 3 लाख से लेकर three lakh thirty forty thousand के बीच में जनरली देखने को मिलता है एंड इसका भी परफॉर्मेंस काफी अच्छा मिल जाएगा। गेमिंग की बात किया जाए तो कॉल ऑफ ड्यूटी, पबजी की तरह जो हेवी गेमिंग होते हैं ये आराम से कर पाएंगे, मल्टीटास्किंग भी काफी अच्छा कर पाएंगे। प्लस ये स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है तो इसका एडवांटेज तो ऑब्वियसली रियलमी के पास जाता भी है एंड इसका जो पोटेंशियल है ये आपको फ्यूचर में हम लोग बात भी करेंगे कि एडवांटेज आपको स्नैपड्रैगन होने पर मिलने वाला है। दोस्तों नेक्स्ट अगर कैमरा के ऊपर गौर किया जाए तो दोनों फोन में सेम आपको कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा। प्राइमरी कैमरा देखने को मिलेगा सैमसंग का 108 मेगापिक्सल का HM2 sensor. तो ये जो है नॉर्मली पिक्सल साइज 0.7 माइक्रोन के साथ आता है, बट पिक्सल बिनिंग में 9 इन 1 पिक्सल में जब काम करता है 12.1 मेगापिक्सल में, तब इसका पिक्सल साइज 2.1 माइक्रोन का हो जाता है, जो स्पेशली लो लाइट कंडीशन में काफी ज्यादा हेल्प करते हैं फोटोग्राफी के मामले में। सेकेंडरी 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा दोनों में ही देखने को मिलेगा 120 डिग्री एफओवी के साथ। इसका बारे में 2 मेगापिक्सल का डेप्थ मैक्रो सेंसर है, छोड़ते ही इसके बारे में। फ्रंट का 16 मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर दोनों में ही देखने को मिलेगा। सोनी का सेंसर जो है आपको रियलमी का फोन में देखने को मिलेगा। तो लो लाइट कंडीशन में प्राइमरी कैमरा को देखिएगा काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं एंड पिक्सल साइज 2.1 माइक्रोन इतना बड़ा पिक्सल साइज होने पर इसका एडवांटेज आपको दोनों में ही देखने को मिलता है। फोटोग्राफी के मामले में मैं क्लियरली मानता हूँ दोनों फोन आपको काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा, डायनामिक रेंज से लेकर कॉन्ट्रास्ट रेशियो सब कुछ आपको अच्छा देखने को मिल जाएगा। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड लेंस भी डे लाइट कंडीशन में तो अच्छा खासा काम में ले पाएंगे एंड अगर आप फोटोग्राफी का शौकीन हो तो ऑब्वियसली आपको ये अल्ट्रावाइड लेंस अच्छा खासा काम में आ जाएगा। हालांकि 12 मेगापिक्सल होता तो और भी ज्यादा अच्छा होता है as per the price.
एंड इसके साथ अगर आप लो लाइट कंडीशन की बात करेंगे तो हाँ वेल लिट कंडीशन हो तो ये अल्ट्रा वाइड लेंस को काम में ले सकते हैं। पोर्ट्रेट मोड की बात किया जाए तो फ्रंट बैक दोनों में ही आपको पोर्ट्रेट मोड देखने को मिलता है एंड Xiaomi Realme दोनों ब्रांड का ही पोर्ट्रेट मोड काफी अच्छा आपको देखने को मिल जाता है। इसका साथ तरह तरह का जो फिल्टर होता है, एआई ब्यूटिफिकेशन मोड बोलता है, एआई सीन डिटेक्ट मोड बोली, ये सब भी आपको दोनों कैमरा सेटअप के अंदर प्रॉपरली मौजूद देखने को मिलेगा। video रिकॉर्ड की बात करेंगे, इधर ही देखिएगा Realme advantage लेता है। तो Redmi Note 11s में आप टू 180p 30 fps तक video रिकॉर्ड देखने को मिलेगा। इसी तरह 4K video record भी अवेलेबल नहीं है, इवन 180p 60 video record भी अवेलेबल नहीं है, जितना अभी तक मुझको पता चल रहा है। Because इसका पीछे रीजन है MediaTek Helio G96। तो MediaTek Helio G96 जो है प्रॉपरली 4K video record को सपोर्ट नहीं करता है, तो इसलिए देखिएगा ये कैमरा सेटअप के अंदर उतना अच्छा आपको वीडियोग्राफी के मामले में देखने को नहीं मिलेगा। स्लो मोशन भी 720p की पर मैक्सिमम देखने को मिलता है, हालांकि इसका बाहर में EIS देखने को मिल जाता है 180p 30 fps video record के ऊपर एंड टाइम स्लैब भी देखने को मिलता है। बट Realme 8 Pro में जो है आपको 4K video record देखने को मिलता है 30 fps के ऊपर, प्लस इधर आपको 180p 60 fps video record भी आपको प्रॉपरली मौजूद देखने को मिलता है। स्लो मोशन 180p 120 fps के अभी देखने को मिलता है, टाइम स्लैब देखने को मिल जाएगा, EIS भी देखने को मिलता है। एंड ये सब कुछ जो स्नैपड्रैगन 720G के ऊपर बेस करके पॉसिबल हुआ। 720G में प्रॉपरली आपको 4K video record का सपोर्ट देखने को मिलता है, इसलिए तो ओवरऑल देख सकते हैं वीडियोग्राफी के मामले में Realme 8 Pro ज्यादा बेटर है एंड इसलिए जो मेरा चॉइस कैमरा के मामले में Realme 8 Pro रहेगा। दोस्तों नेक्स्ट दोनों फोन का बैटरी एंड चार्जिंग की पर गौर कीजिएगा तो Redmi Note 11s में आपको 5000 मिली एम्पियर की बैटरी देखने को मिलेगा, प्लस 33 वाट का चार्जर एडाप्टर भी आपको इनबॉक्स देखने को मिल जाएगा। तो ये जो 33 वाट का चार्जर एडाप्टर है ये न्यू जनरेशन चार्जर एडाप्टर है, तो इसलिए देखिएगा अराउंड आपको 60 टू 65 मिनट के अंदर आपका फोन कंप्लीटली चार्ज होते देखने को मिल जाएगा। तो ओवरऑल में बैटरी बैकअप भी अच्छा मिलेगा एंड चार्जिंग स्पीड भी अच्छा खासा आपको देखने को मिल जाता है। सेम टाइम अगर आप Realme 8 Pro को देखिएगा, इधर आपको 4500 मिली एम्पियर की बैटरी दिया गया, प्लस 50 वाट का चार्जर एडाप्टर इनबॉक्स देखने को मिल जाता है। तो ये जो चार्जिंग टेक्नोलॉजी है Realme का, ये Oppo Realme OnePlus का एक ही काइंड का चार्जिंग टेक्नोलॉजी है। तो इससे अगर आप फोन को चार्ज करने जाएंगे तो अराउंड आपको 50 मिनट के आसपास में आपका फोन चार्ज होते देखने को मिल जाता है। तो ये फोन भी आपको फास्टली फोन चार्ज करते देखने को मिलेगा एंड Realme का भी बैटरी ऑप्टिमाइजेशन काफी अच्छा होता है, तो इसमें ये फोन से भी आपको बैटरी बैकअप अच्छा देखने को मिलेगा। लास्टली अगर सॉफ्टवेयर एंड यूआई की बात किया जाए तो Redmi Note 11s जो है MIUI 13 के साथ इंडिया में लॉन्च हुआ, प्लस अगर आप देखिएगा एंड्रॉइड 11 बेस है, बट एंड्रॉइड 12 का अपडेट बहुत जल्द तो मिलेगा। प्लस अगर आप देखिएगा ये फोन में एंड्रॉइड 12 का जो भी फीचर होता है ये सब फीचर MIUI 13 के अंदर ऑलरेडी अवेलेबल काफी सारा चीज देखने को मिलता है। तो ये चीज अच्छा है, बट फोन एंड्रॉइड 12 के साथ लॉन्च होना चाहिए था। हालांकि इस फोन में आपको एंड्रॉइड 13 का भी अपडेट कॉन्फर्म मिलने वाला है। सेम टाइम अगर आप Realme 8 Pro को देखिएगा, Realme 8 Pro में आपको Realme UI देखने को मिल जाएगा।
बेस ऑन एंड्रॉइड 11 के ऊपर रन कर रहा है। हालांकि Realme UI 3.0 का अर्ली एक्सेस चल रहा है, एंड्रॉइड 12 बेस बहुत जल्द आपको स्टेबल अपडेट भी मिल जाएगा। तो Realme UI and MIUI जो है काफी ज्यादा सिमिलर काइंड का UI है, मतलब जो फीचर वाइज, बट स्टेबिलिटी के मामले में Realme UI ज्यादा बेटर आपको देखने को मिलेगा। तो इस मामले में देखिएगा सॉफ्टवेयर यूजर एक्सपीरियंस जो होता है ये आपको Realme में थोड़ा बेटर देखने को मिलता है, बट ओवरऑल में आज के दिन में MIUI काफी ज्यादा अच्छा हो चुका है। ऐड के मामले में उतना कुछ खास आजकल देखने को नहीं मिलता, तो सब कुछ लेकर दोनों UI अच्छा मिलेगा, बट ऑब्वियसली Realme UI ज्यादा एडवांटेज सॉफ्टवेयर स्टेबिलिटी के मामले में देखने को मिल जाता है। तो ये है दोनों फोन का कंपैरिजन। तो कंपैरिजन में एक चीज देखिए, दोनों फोन काफी ज्यादा सिमिलर काइंड का हम लोगों को स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं, बट फिर भी जो सेक्शन में Realme एडवांटेज लेता है क्लियरली जो है स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर का जो एडवांटेज है जो ज़्यादा स्टेबल परफॉर्मेंस डिलीवर करने वाला है। दूसरा कैमरा के मामले में भी मुझको पर्सनली लगता है जो Realme के पास थोड़ा एडवांटेज जाता है। तो ये दो सेक्शन ही जो है Realme के पास एडवांटेज है। हालांकि इसका बारे में Realme UI को भी आप एडवांटेज के अंदर रख सकते हैं आपका पसंद वाइज। बट अगर redmi note 11s को देखिएगा, इधर आपको सबसे बड़ा जो एडवांटेज मिलेगा ये 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट का एडवांटेज मिलेगा, एंड G96 का जो गेमिंग परफॉर्मेंस है ये भी आप एडवांटेज के अंदर रख सकते हैं। बट हालांकि बाकी सब कुछ सिमिलर काइंड का है, दोनों फोन ही अच्छे, आपको जो फोन पसंद है वो आप आराम से वो फोन ले सकते हैं। आई होप आपका video अच्छा लगा। video अच्छा लगने पर video में एक लाइक देकर हम लोगों का ये video का लाइक टारगेट जो 50 रखा गया वो जरूर फिल कीजिए। video रिगार्डिंग कुछ भी चीज़ जानना है नीचे कमेंट सेक्शन जाइए, कमेंट कीजिए, आपका कमेंट का आंसर देने के लिए ट्राई करूंगा। एंड चैनल में नए होने पर चैनल सब्सक्राइब करके पास में जो बेल आइकन है उसको दबा देना, तो आपको भी इस तरह video मिलता रहेगा, हम लोगों को भी जो चैनल ग्रो करने में हेल्प हो जाएगा। एंड ये video शेयर कीजिए friend colleague member family member के साथ। फिर एक नया video मुलाकात होने जा रहा है, तब तक के लिए stay safe, tata, bye bye.